Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. Dear friends, अब इस डाउट को देखें तो इसमें लिखा है कि सर उसी दिन रिजाइन करके कैसे ज्वाइन कर सकते हैं बता दीजिए। तो देखिए ऐसा होता है कि ज़्यादातर कैंडिडेट जो कि जॉब में होते हैं वो एक काम यही करते हैं कि वो जो है पूर्वाह्न पे जो होता है वो जो रिजाइन करते हैं और अपराह्न यानी आफ्टरनून पे जाके वो जो है वो ज्वाइन कर लेते हैं। बट ये काम आप तभी करिए कि जब आपका विद्यालय जो है वो एक घंटे या डेढ़ घंटे की डिस्टेंस में है, और इसकी पहले से प्री प्लानिंग कर लीजिए। आप वहाँ के प्रिंसिपल सर से भी जाके बात कर लीजिए कि सर मैं अपने आपके विद्यालय में जो हूँ कल आके अपराह्न में ज्वाइन कर लूँगा, मॉर्निंग में मैं पूर्वाह्न जो है वहाँ छोड़ दूँगा और जॉब छोड़ दूँगा, या मैं मतलब रिलीव हो जाऊँगा यानी कार्यमुक्त हो जाऊँगा, ठीक है ना। जॉब छोड़ना नहीं है, कार्यमुक्त होना है आपको। आपका अगर प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो गया है तो आप लीन लेकर ही निकलिए, कार्यमुक्त होकर निकलिए, जिससे कि आपकी पहले की जॉब जो है वो सेफ रहे, ठीक है। बट ये बात आप पहले से जाके वहाँ उस कॉलेज में कर लेंगे प्रिंसिपल से, तो ये सही रहेगा कि वो भी मेंटली प्रिपेयर रहेंगे। और साथ ही साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए वहाँ पर वो सारे डॉक्यूमेंट आपका हालांकि आपके हालांकि विद्यालय के बाबू जो हैं वो देंगे ही देंगे, लेकिन फिर भी आप वहाँ के प्रिंसिपल से भी एक चीज़ कंफर्म कर लीजिएगा कि सर क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, जिससे कि आप श्योर हो जाएं और सारे डॉक्यूमेंट लेकर ही वहाँ पर पहुँचें, ठीक है ना। तो आप ये कर सकते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। पूर्वाह्न आप छो जो है वो रिजाइन कर दीजिए और मतलब कार्यमुक्त हो जाइए और अपराह्न जो है आप जाके वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। बट अगर कॉलेज आपका बहुत दूर पर है तो मैं नहीं कहूँगा कि आप इस तरह का कुछ भी करें, क्योंकि पता चलेगा आप पहुँचे, सपोज करिए कि अभी एट फिफ्टी टू टू फिफ्टी जो है वो टाइमिंग है विद्यालय की, और मान लीजिए कि आप तीन बजे पहुंच रहे हैं, चार बजे पहुंच रहे हैं, फिर वहां पर डिपेंड हो जाएगा कि वो प्रिंसिपल सर वहां आपको ज्वाइन करा रहे हैं या नहीं करा रहे हैं, ठीक है ना। ऐसे तो ये है कि आप जैसे सपोज करिए कि डेढ़ बजे पहुंच गए, वहीं पर आपने एक सेल्फी खींच लिया, या एक बजे पहुंच गए एक सेल्फी ले ली, तो उसमें टाइमिंग आ गई कि भाई आपने एक बजे विद्यालय में उपस्थित हो चुके हैं, ठीक है ना। तो उसमें आप ज्वाइनिंग, आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। लेकिन आप और तीन साढ़े तीन बजे तक पहुंचेंगे तो फिर वहाँ पर सारा स्टाफ भी जा चुका होगा, प्रिंसिपल जो होंगे वो ज्वाइन कराएंगे या नहीं कराएंगे, तो ये सब डिपेंड कर जाता है। तो फिर उस केस में आप क्या करिए कि फिर अगले दिन ही जाके वहाँ ज्वाइन कीजिए, तब आप फिर यहाँ अपराह्न अपने जो है रिजाइन कीजिए और मतलब वही कार्यमुक्त होइए और फिर जाके आप वहाँ पर ज्वाइन कीजिए। तो जैसा आपको सूटेबल लगे, ठीक है। विद्यालय अगर बहुत पास में है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये उसी दिन ज्वाइन हो जाता है, ठीक है ना। मुझे लग रहा है कि एक घंटा मैक्सिमम ही आप मान के चलिए, डेढ़ घंटा भी ना मानिए कि एक घंटे में आप पहुंच जाएंगे, तो उस हिसाब से आप इसको कर सकते हैं। Okay, thank you.